A very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है इस वीक की सेंटेंस ब्रेकिंग मेथड की क्लास में। क्लास आपकी भी फेवरेट है, मेरी भी फेवरेट क्लास है। इस क्लास में आप मेरे साथ सीखते हो इंग्लिश में मैथमेटिक्स वाला लॉजिक कैसे लगाया जाए। सेंटेंसेस आपके सामने होंगे, अपने उनको ब्रेक करेंगे, हर वर्ड की जगह देखेंगे क्या काम कर रहा है, कौन सा वर्ड पहले कौन सा वर्ड बाद में, इसका क्या लॉजिक है। साथ ही अगर सेंटेंस में कोई ग्रामर रूल लगा है तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है लॉजिक के साथ। तो ओवरऑल बिल्कुल बेसिक लेवल से आपकी फाउंडेशन को बिल्ड करेगी। चलिए शुरू करते हैं। सारे आपके जो सेंटेंसेज है उठाए गए हैं द हिंदू एडिटोरियल से, अच्छे लेवल के हैं। आगे बढ़ने से पहले अपनी एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कर लें अगर किसी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो। एप्लीकेशन पे आप मेरी गाइडेंस में प्रिपरेशन कर सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए। SSC, banking, UPSC, writing skills, writing का कोर्स अवेलेबल है 475 में आज। आप इसके अंदर किसी भी टॉपिक पर लिखना सीख सकते हो 70 से 80 घंटों के अंदर। हज़ारों लोग सीख चुके हैं, आप भी फ़ायदा लें किसी भी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम का। बैंकिंग का कोर्स भी अवेलेबल है एक साल का, Prelims, Mains, क्लरिकल, पीओ सब इसमें कवर हो जाएगा। इसी तरीके से SSC कोर्स में सारे SSC एग्जाम्स को हम कवर करते हैं। ऐप से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है, इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए, अपना फर्स्ट सेंटेंस है, पहले इसको आराम से पढ़ना है, फिर इसमें आपको 4 से 5 एरर्स मिलेंगी बड़ी-बड़ी, उसको अपने आइडेंटिफाई करेंगे। कह रहा है Mister Khan at the face of a no confidence vote in parliament used his carefully worded speech to defend which he calls his political legacy, ingeminate the PTI's Islamic welfarist ideology and set the tone for his future plans around Pakistani politics. कह रहा है मिस्टर खान जो है ना, और कैसे एट द फेस ऑफ, इस फ्रेज का मतलब होता है सामना करते हुए, किसी चीज़ को फेस करते हुए, ठीक है। तो मिस्टर खान जो है एट द फेस ऑफ यानी सामना करते हुए एक नो कॉन्फिडेंस वोट का, अविश्वास मत का, वहाँ की पार्लियामेंट में पाकिस्तान की खान साहब ने यूज़ कर दिया अपनी बहुत ही केयर के साथ में वर्ड की हुई स्पीच को। ऐसी स्पीच, ऐसे भाषण जिसमें वर्ड जो बड़े केयरफुली पिरोए हुए थे, केयरफुल वर्डेड स्पीच। अच्छा, क्यों किया इन्होंने इसको use? Confidence, non confidence vote का सामना करते हुए यूज़ क्यों किया इसको? यूज़ किया डिफेंड करने के लिए, रक्षा करने के लिए, हिफाजत करने के लिए। और किस चीज़ की? उस चीज़ की विच जिसको ये बुलाते हैं, कॉल करते हैं, उनकी राजनीतिक विरासत, पॉलिटिकल लेगेसी। समझ गए? अच्छा, और क्यों किया? दूसरा रीज़न क्या था? दूसरा काम ये था खान साहब का, पहले तो इन्होंने ये काम किया यूज़ करने का स्पीच को, दूसरा काम इन्होंने कर दिया इंजेमिनेट करने का। इंजेमिनेट करना मतलब होता है रिपीट करना।
किसी चीज़ को बार बार दोहराना। फिर से दोहराने के लिए इनकी जो पार्टी है पीटीआई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कह रहे इसकी इस्लामिक वेलफेयरिस्ट आइडियोलॉजी को, इसकी उस आइडियोलॉजी को, विचारधारा को जो इस्लाम धर्म के लोगों के वेलफेयर के काम जो, जो है करती है, उनकी समझ गए, वेलफेयर का मतलब होता है सबका भला, है ना, इस्लाम, इस्लामिक लोगों के भले की जो काम करने वाली आइडियोलॉजी है उसको इंजामिनेट करने के लिए। तीसरा काम इन्होंने किया, सेट कर दिया टोन को। सेट द टोन का मतलब होता है माहौल बना देना, और किसके लिए, अपने फ्यूचर प्लान्स के लिए, जो भी प्लान इनके रखे हुए हैं दिमाग में, और किसके अराउंड, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अराउंड, पॉलिटिक्स के चारों ओर या पॉलिटिक्स को लेकर के। तो ये काम हुआ है। मिस्टर खान जो है अविश्वास मत को फेस कर रहे थे पार्लियामेंट में, तो दो तीन काम ये कर गए। पहला तो अपने केयरफुली वर्डेड स्पीच को इन्होंने इस्तेमाल किया ताकि अपनी पॉलिटिकल लेगेसी को बचा पाएँ। दूसरा, इन्होंने दोहराने की कोशिश की अपनी पार्टी के इस्लामिक वेलफेयरिस्ट आइडियोलॉजी को। और तीसरा, इन्होंने माहौल बनाने की कोशिश की, सेट द टोन फॉर करने की कोशिश की अपने फ्यूचर प्लान्स को लेकर के, जो भी वो पॉलिटिक्स को, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को लेकर के चलते हैं। अब देखो सेंटेंस आपने पढ़ लिया है, अब इसमें ढूंढनी है एरर्स, इसको ब्रेक करेंगे तभी आपको दिखेंगी। बहुत सारी एरर्स हैं, ब्रेक करने में पता लगेगा। दो तीन रूल्स हैं ब्रेक करने के, फटाफट आपसे शेयर कर लेता हूँ। हर क्लास में आपको यही रूल्स बताता हूँ, है ना। सबसे पहले तो मैंने सारे वर्ड्स को कलर्स दे दिए हैं अलग अलग। ब्लैक कलर में मिलेंगे नाउन्स या प्रोनाउंस और साथ में जेरंड्स। आप जानते हो नाउन, प्रोनाउन और जेरंड एक ही तरह के वर्ड्स हैं, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने का काम करते हैं, है ना। ब्लैक कलर में मिलेंगी आपको प्रेपोजिशन, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली डार्क ब्लैक कलर में। येलो कलर में मिलेगी कंजंक्शन, रेड कलर में मिल जाएगी वर्ब्स, पिंक कलर में अगर कहीं आएगी तो एडवर्ब आ जाएगी, और ब्लू कलर में एडजेक्टिव्स। सवाल आपके मन में ये आना चाहिए, सर हमें कैसे पता लगेगा कि ये एडजेक्टिव है, ये नाउन है, ये प्रेपोजिशन है? तो देखो प्रेपोजिशन तो पढ़ते पढ़ते आपको आइडिया लग जाएगा, एट, ऑफ, ऑन, फॉर, है ना, ये सब प्रेपोजिशन होती हैं। कंजंक्शन भी आपको ऑलमोस्ट पता ही है अगर आपने बेसिक्स की हुई है तो। फॉर है, एंड है, नोर है, बट है, बिकॉज है, है ना, ये कंजंक्शंस हैं। वर्ब्स भी देख के कोई बता सकता है, डिफेंड करना, कॉल करना, यूज़ करना, सेट करना, एग्जामिनेट करना, जनरली पता लग जाता है। एडवर्ब्स की पोजीशन देख के पता लग जाता है वो एडवर्ब्स हैं। अगर किसी एडजेक्टिव के पहले आई हो या किसी वर्ब के बारे में बता रही हूँ तो वो अपने आप ही एडवर्ब जो है बन जाती है। आपको नहीं भी पता हो तब भी आप खुद से आइडिया लगा लोगे। बच जाते हैं एडजेक्टिव्स और नाउन्स, इनके बीच में एक सिंपल सा डिफरेंस है। कंफ्यूजन अगर हो तो जिसके आगे मेरा या तेरा लग जाए और मीनिंग निकले वो क्या है, वो है सर एक नाउन। और जिसके आगे मेरा तेरा लगने के बाद भी कोई मीनिंग ना निकले वो है एक एडजेक्टिव। जैसे आ, पॉलिटिकल है। पॉलिटिकल का मतलब राजनीतिक, यानी कि सियासी। अब मैं बोलना चाहूँ मेरा सियासी, मेरा राजनीतिक। अब मेरा राजनीतिक क्या? मेरा राजनीतिक करियर, मेरी राजनीतिक सोच, मेरी राजनीतिक विचारधारा। तो करियर, सोच, विचारधारा राजनीतिक के आगे लगाना पड़ेगा, मेरा तेरा लगाने से काम नहीं चलेगा। अपने आप ही राजनीतिक जो है पॉलिटिकल एक एडजेक्टिव का काम करेगा। तो इस फॉर्मूला को आपको फॉलो करना है। अगर मान लो आप फेस के आगे लगाओ मेरा फेस, मेरा चेहरा, तो अपने आप ये बन रहा है ना, तो फेस अपने आप ही नाउन बन जाएगा। तो एक सिंपल सा मैं आपको लिटमस टेस्ट बताता हूँ। चलो अब तीन रूल्स हैं, फटाफट देख लेते हैं इसको ब्रेक करने के। Rule number one, green colour में जो भी वर्ड्स आए हैं वो बनेंगे सब्जेक्ट्स, ठीक है। सब्जेक्ट जो है सेंटेंस में कम से कम एक जरूर होगा। अगर पाँच है तो कोई बात नहीं, पचास है तो भी कोई बात नहीं, एटलीस्ट एक सेंटेंस पूरे एक सब्जेक्ट में एक सेंटेंस जरूर होगा। ये हो गया रूल नंबर वन। रूल नंबर दो है वर्ब्स। हर सब्जेक्ट को एक वर्ब आपको कम से कम देनी है। मान लो पाँच सब्जेक्ट है तो पाँच वर्ब्स होंगी, पचास है तो पाँच सौ भी हो सकती हैं, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। एक सब्जेक्ट की एक वर्ब जरूर होगी कम से कम एक। और रूल नंबर तीन, ये जो प्रेपोजिशन आप देख रहे हो, हर प्रेपोजिशन को एक ऑब्जेक्ट आपको देना पड़ेगा। और ऑब्जेक्ट कौन बनेगा? ये नाउन, प्रोनाउन या जीरंड, ग्रीन कलर का वर्ड। तीन रूल्स को फॉलो करना है। चलो शुरू करें। मिस्टर खान प्रॉपर नाउन है, ठीक है, एक आदमी का नाम है, पहचान सकते हो आप, यूनिक है तो प्रॉपर नाउन है। सेंटेंस का पहला सब्जेक्ट है जिससे पहले कोई प्रेपोजिशन या कोई वर्ब नहीं है। सिंपल सी बात क्या बनी, ये नाउन ही हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नंबर वन। समझ में आ गई? जो नाउन किसी प्रेपोजिशन वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं होता वो अपने आप ही सब्जेक्ट बनने का काम करता है। सेंटेंस का पहला नाउन है, इसके पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं सब्जेक्ट बनने के अलावा। सब्जेक्ट नंबर वन लिख रहा हूँ, अगर मान लो दो सब्जेक्ट आएंगे तो सब्जेक्ट नंबर दो लिख देंगे आगे। अब और आगे बढ़ो, यहाँ दिख रहा है बड़ा सा कोमा और इसके बाद दिख रही है प्रेपोजिशन एट। प्रेपोजिशन के लिए रूल नंबर तीन क्या बताया था, हर प्रेपोजिशन का एक ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जरूर होगा। तो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है फेस, ठीक है, और यहाँ पे फिर से ऑफ दिख रही है और इसका ऑब्जेक्ट है नो कॉन्फिडेंस वोट। ये नो कॉन्फिडेंस वोट दो तीन नाउन से मिलके बना है। नो यहाँ पे एडजेक्टिव है, कॉन्फिडेंस नाउन है, वोट एक नाउन है, लेकिन ये कंपाउंड नाउन है। नो कॉन्फिडेंस वोट, वोट अविश्वास मत, है ना। जैसे स्पोर्ट्स और कार को मिला देते हैं, स्पोर्ट्स और कार को मिला देते हैं तो एक नई तरह की कार बन जाती है। जैसे लेमन और टी को मिला देते हैं तो नई तरह की चाय बन जाती है, लेमन टी। वैसे ही नो कॉन्फिडेंस और वोट को मिला देते हैं तो एक नया तरह का वोट बन जाता है। ये अपने आप में एक सिंगुलर नाउन है, नो कॉन्फिडेंस वोट। चलो और आगे बढ़ो। इन प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट का हमेशा पी बड़ा होता है, इसके आगे द को नहीं लगाया जाता, ऑलरेडी जानते हैं आप। अब देखो ये कोमा हो गया यहाँ पे बंद। रूल नंबर एक ये कहता है कि सब्जेक्ट तो एक सेंटेंस में होगा ही होगा, लेकिन रूल नंबर दो कहता है सब्जेक्ट की एक वर्ब भी जरूर होगी, कम से कम एक तो होनी ही चाहिए ना। अब इस सब्जेक्ट को आपने वर्ब तो दी नहीं, ये तो सब प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पकड़ के ले आए आप। तो ये कॉमा से कॉमा वाला पूरा फ्रेज अलग फ्रेज था, ठीक है। अब इस फ्रेज के बाद में शायद इसकी वर्ब आएगी और देखो आ भी रही है verb number one used, mister Khan ने इस्तेमाल में लिया। अब और आगे बढ़ो, यूज वर्ब, वर्ब से देखो इसके बाद रखा हुआ है एक हिज नाम का एडजेक्टिव, उसके बाद रखा हुआ है केयरफुल नाम की एडवर्ब, फिर उसके बाद लिखा हुआ है वर्डेड नाम का एडजेक्टिव, और उसके बाद रखा हुआ है स्पीच नाम का एक नाउन। कॉमन नाउन है, यूज्ड वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर रहा है। भाई खान साहब ने क्या यूज़ किया, खान साहब ने क्या यूज़ किया, खान साहब ने अपनी स्पीच को यूज़ किया। तो यूज नाम की वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा स्पीच नाम का नाउन। नाउन्स के यही काम होते हैं, या तो सब्जेक्ट बन जाना, या किसी वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर देना, या होम का रिप्लाई कर देना, उसका ऑब्जेक्ट बन जाना। तो इस केस में ये इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश कर रहा है और बन भी गया। अब आप पूछोगे सर इन तीनों का क्या करें? सर ये तीनों इस नाउन के लिए तो आए हैं। कौन सी स्पीच? इनकी स्पीच तो हिज एक पॉजेसिव एडजेक्टिव है, खान साहब की स्पीच की बात कर रहा है। फिर कैसी स्पीच? उनकी तो थी लेकिन केयरफुल वर्डेड थी, बहुत ही केयर के साथ में पिरोई हुई थी शब्दों के अंदर। तो ये पूरा एक एडजेक्टिव है, इस स्पीच को मॉडिफाई कर रहा है। तो इस तरीके से आपका ये पूरा फ्रेज बना हुआ है। अब और आगे बढ़ो, आगे दिख रही है आपको टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म। बेस फॉर्म जानते हो ना, प्ले, ईट, राइट, जिसके पीछे एस या ई एस ना आ रहा हो और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो उसको बोलते हैं बेस फॉर्म। तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है बिना एस या ई एस के, ये है एक टू इन्फिनेटिव। अब इन्फिनेटिव के बहुत सारे काम होते हैं इंग्लिश में, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, एडवर्ब बनना, एडजेक्टिव बनना। अब यहाँ पे आपको चेक करना पड़ेगा। अगर मैं ऐसे आपसे पूछूं खान साहब ने अपनी स्पीच को क्यों यूज़ किया, खान साहब ने अपनी स्पीच को क्यों यूज़ किया, why did he use his speech, तो आप जवाब देंगे सर टू डिफेंड, डिफेंड करने के लिए। तो जब वाई का रिप्लाई देता है कोई भी इन्फिनेटिव, जैसे यहाँ पे वाई का रिप्लाई कर रहा है टू डिफेंड, तो उस केस में ये बन जाता है एडवर्बियल इन्फिनेटिव ऑफ रीजन। अब ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, आपको लग रहा होगा सर ये तो मैं कैसे याद करूंगा, इससे ज़्यादा लॉजिकल क्या हो सकता है सर। जो रीजन की बात कर दे, वाई का रिप्लाई कर दे, किसी चीज़ का कारण बता दे, ऐसा इन्फिनेटिव कहलाता है एडवर्बियल इन्फिनेटिव ऑफ रीजन। बस, तो ये है इन्फिनेटिव। अब और आगे बढ़ो, डिफेंड किसको करना है, डिफेंड करना है इस चीज़ को, डिफेंड वर्ब का ऑब्जेक्ट है ये विच वाला जो है प्रोनाउन। अब इस पे बाद में आएंगे, शायद इसमें कोई गलती निकल आए, ये क्या है, क्यों है, कैसे लगा हुआ है, इस पे मैं आपको फिर से लेकर के आऊँगा। अब और आगे बढ़ो, कह रहा है वो स्पीच को डिफेंड करने के लिए जिसको ही कॉल्स, जिसको वो कॉल करता है। अब देखो ही यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट नंबर दो।
खान साहब सब्जेक्ट नंबर एक, ही सब्जेक्ट नंबर दो। अब आप बोलोगे दूसरा सब्जेक्ट कैसे आ गया सर, बीच में कंजंक्शन तो आई नहीं। कंजंक्शन है यहाँ पे which relative pronoun, who which that या whom, relative pronouns who which that या हुम, वो प्रोनाउंस भी होते हैं और कंजंक्शन दोनों का काम करते हैं। तो ये कंजंक्शन भी है, प्रोनाउन भी है, और इसके बाद सब्जेक्ट नंबर दो आ गया ही। ही आया ऑफकोर्स खान के लिए। सब्जेक्ट नंबर दो कॉल्स हो गई इसकी वर्ब नंबर दो। अब देखो कॉल क्या करता है, वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर दिया लेगेसी नाम के नाउन ने। लेगेसी का मतलब होता है विरासत। अभी बताया था वर्ब से अगर व्हाट या हुम का रिप्लाई कोई नाउन कर दे तो वो बन जाता है वर्ब का ऑब्जेक्ट। तो ही सब्जेक्ट है नंबर दो, वर्ब है इसकी कॉल्स सब्जेक्ट वर्ब नंबर दो, और इसकी वर्ब का ऑब्जेक्ट है लेगेसी। आगे ना बात समझ में। अब ये सर पॉलिटिकल और हिज क्या है, ये इस नाउन के लिए दो एडजेक्टिव्स आए हैं। एक तो लेगेसी किसकी, इसकी खुद की, ही कॉल्स। दूसरा कैसी लेगेसी, पॉलिटिकल लेगेसी। लेगेसी है पॉलिटिकल और लेगेसी है इन्हीं की। हिज और पॉलिटिकल दोनों एडजेक्टिव हैं, इस नाम के लेगेसी नाम के नाउन को मॉडिफाई कर रहे हैं। अब देखो फिर से लग गया यहाँ पे कॉमा और इसके बाद में लिखी हुई है एक वर्ब। इस वर्ब को देख करके आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, क्या सर ये टू डिफेंड नाम का इन्फिनेटिव है, इसके बाद दूसरा इन्फिनेटिव लिखा गया है, या फिर खान साहब की जो पहली वर्ब थी यूज्ड, इसकी दूसरी वर्ब है इंजेमिनेट। आपको ये चेक करना पड़ेगा खुद से, समझो इस चीज़ को। ये वर्ब रखी हुई है, अगर ये इसी इन्फिनेटिव के कंटिन्यूएशन में होती, स्पीच को यूज़ किया इंजेमिनेट करने के लिए, डिफेंड करने के लिए, इंजेमिनेट करने के लिए, तब तो ये बन जाती टू इन्फिनेटिव, और इसके आगे का टू जो है आपने मिस किया हुआ है क्योंकि इस टू को आप ऑलरेडी लिख चुके हो। और हो सकता है ये पहली जो वर्ब है ना, पहली वर्ब जो है उसी का ही सेकंड पार्ट हो, आगे जाके एंड देखोगे फिर आपको थर्ड पार्ट दिखेगा। तो दोनों ही तरीके से अपने इसको देखेंगे। तो मैं इसको मान लेता हूँ वर्ब का ही सेकंड पार्ट, ठीक है, वर्ब का ही सेकंड पार्ट। तो खान साहब ने यूज़ किया था ना अपनी स्पीच को, वैसे ही खान साहब ने इंजेमिनेट किया। इंजेमिनेट का मतलब होता है रिपीट करना, रिपीट किया। और किसको रिपीट किया? पीटीआई की इस्लामिक वेलफेयरिस्ट आइडियोलॉजी को। इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है आइडियोलॉजी नाम का नाउन। आइडियोलॉजी तीन प्रकार की है, पहली है PTI possessive adjective, possessive adjective, दूसरा है इस्लामिक, एक एडजेक्टिव है जो इस्लाम से रिलेटेड हो, तीसरा है वेलफेयरिस्ट जो वेलफेयर से रिलेटेड हो, लोगों की भलाई से रिलेटेड हो। आ रही ना बात समझ में? अब लग गई एंड कंजंक्शन, एंड के बाद अगेन वर्ब आ रही है। ऑफ कोर्स ये वर्ब के कंटिन्यूएशन में ही ये वर्ब है, हो सकता है ये भी इन्फिनेटिव हो और ये भी इन्फिनेटिव हो, इसी इन्फिनेटिव से तीनों कंटिन्यू हो रहे हो। और हो सकता है ये पहली वर्ब हो, ये दूसरी वर्ब हो, ये तीसरी वर्ब हो, तीसरी एंड से जुड़ी हुई हो। अपने मीनिंग पूरा निकालते हैं और फिर चेक करेंगे किससे जुड़ी हुई है। तीसरी वर्ब आ गई है सेट, चाहे इन्फिनिटिव है चाहे मेन वर्ब है, इसका ऑब्जेक्ट है टोन। टोन हो गया एक नाउन, वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर दिया। क्या सेट किया वर्ब ने? टोन को सेट किया। फॉर प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है प्लान्स। प्लान्स कैसे हैं? फ्यूचर के और उसके खुद के, दोनों ही एडजेक्टिव प्लान्स को मॉडिफाई कर रहे हैं। अराउंड प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स कैसी है सर? पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की, तो पाकिस्तानी एक एडजेक्टिव है यहाँ पे पाकिस्तानी। एक बार रिपीट कर देता हूँ पूरी खिचड़ी, बड़ा ही इंटरेस्टिंग जो है सेंटेंस जो आप यहाँ प्रैक्टिकली सीख रहे हो ना, ये ये किताबें पढ़ के नहीं मिलता, बहुत कोशिश करनी पड़ेगी, मशक्कत करोगे। मिस्टर खान सब्जेक्ट नंबर वन है, ही सब्जेक्ट नंबर टू है। दोनों सब्जेक्ट जुड़े हुए हैं रिलेटिव प्रोनाउन विच से, जो कि प्रोनाउन भी होता है और कंजंक्शन भी होता है। सब्जेक्ट नंबर वन की वर्ब नंबर वन है यूज्ड, सब्जेक्ट नंबर टू की वर्ब नंबर वन है, वर्ब नंबर टू है calls. At the face of में एट प्रेपोजिशन है, फेस ऑब्जेक्ट है, ऑफ प्रेपोजिशन है, नो कॉन्फिडेंस वोट इसका ऑब्जेक्ट है, इन प्रेपोजिशन है, पार्लियामेंट इसका ऑब्जेक्ट है। उसी तरीके से और भी प्रेपोजिशन और उनके ऑब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, इनमें कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। इसके बाद दिक्कत आती है स्पीच नाम के वर्ड की। स्पीच यूज वर्ब का ऑब्जेक्ट बन गया क्योंकि इसने वर्ड से रिप्लाई कर दिया है वर्ब का। ये पूरा फ्रेज इस वर्ब को, इस नाउन को, इस ऑब्जेक्ट को एडजेक्टिव की तरह जो है मॉडिफाई कर रहा है। स्पीच थी इनकी खुद की और जो बड़ी केयरफुली वर्डेड थी। टू डिफेंड यहाँ पे एडवर्बियल इन्फिनिटिव ऑफ रीजन है क्योंकि ये मकसद को बता रहा है, वाई का रिप्लाई कर रहा है। खान साहब ने यूज़ क्यों किया स्पीच को? इस काम को करने के लिए। अच्छा, कॉल वर्ब का ऑब्जेक्ट है लेगेसी, लेगेसी पॉलिटिकल भी है और हिज भी है, दोनों एडजेक्टिव लेगेसी को मॉडिफाई कर रहे हैं। इंजेमिनेट और सेट के बारे में हमें पता नहीं लग रहा, हो सकता है ये टू इन्फिनिटिव जो यहाँ से शुरू हुआ था इसी का ही अगला पार्ट हो, और हो सकता है ये मेन वर्ब का अगला हिस्सा हो, मेन वर्ब का तीसरा और दूसरा हिस्सा हो, ये हमें खुद से चेक करना है। इंजेमिनेट वर्ब का ऑब्जेक्ट है आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी इस टाइप की है, पीटीआई है, इस्लामिक है और वेलफेयरिस्ट है। और सेट वर्ब का ऑब्जेक्ट है टोन, आगे आप सब कुछ देख चुके हो। तो ये सेंटेंस की स्ट्रक्चर बनी हुई है। तो सबसे पहले तो डिसाइड करना सर ये इंजेमिनेट सही है गलत है। देखो मान लीजिए ये वर्ब है इसकी, खान की, ठीक है, वर्ब 1.1, और इसको मैं मान लूँ वर्ब 1.2, ये सब्जेक्ट नंबर वन है ना खान, तो verb 1.1 Khan used, verb 1.2 ingeminate और वर्ब 1.3 सेट, मान लीजिए ऐसा हो। तो ये वर्ब लिखी हुई है पास्ट टेंस में वी टू में, ये वर्ब लिखी हुई है प्रेजेंट टेंस में, और ये वर्ब लिखी हुई है किसमें, जो है पास्ट टेंस में, क्योंकि सेट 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 तीनों V one V two V three एक ही होती है, तो आप इसको फास्ट मान सकते हो। अगर ये वर्ब तीनों खान साहब की वर्ब है तो ये इंजेमिनेट गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखना चाहिए इंजेमिनेटेड। आ रही है बात समझ में? क्या लिखना चाहिए? इंजेमिनेटेड। क्यों? ये we to है तो ये भी we to होगी और ये भी we to होगी, पास्ट में चलेगा ना पूरा सेंटेंस। उन्होंने ऐसा किया, ऐसा किया, ऐसा किया, तब उस केस में बन जाएगी यहाँ पे एक एरर।
लेकिन आपका सवाल ये होना चाहिए, सर मैं मान रहा हूँ कि इन्होंने स्पीच को यूज़ किया था तीन काम करने के लिए। पहला काम है टू डिफेंड, दूसरा काम है टू इंजेमिनेट और तीसरा काम है टू सेट। यहाँ पे डिफेंड भी एक इन्फिनेटिव है, इंजेमिनेट भी एक इन्फिनेटिव है और सेट भी एक इन्फिनेटिव है। तो मैं तो इस हिसाब से इसमें एरर नहीं निकालूंगा। तो ये सेंटेंस आप देख रहे हो, ये दोनों तरीके से चल रहा है। आप चाहे तो इसके हिसाब से चल लो, चाहे इसको इन्फिनेटिव का पार्ट मान लो। ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं वेग सेंटेंसेस। ये सेंटेंसेस जो राइटर लिखते हैं ना, वो राइटर खराब राइटर्स कहलाते हैं, क्योंकि वो अपनी राइटिंग के अंदर जस्टिस नहीं कर पाए, रीडर को कंफ्यूज करके चले गए। अब इसका सोल्यूशन क्या करते हैं राइटर्स? अगर ये इसका पार्ट होता, अगर ये जो वर्ड्स हैं इस वर्ड, इस प्रेपोज, इस जो है इन्फिनेटिव का पार्ट होते तो आपका राइटर यहाँ भी टू लगा के आता और यहाँ भी टू लगाता। आ रही है बात समझ में? वेग सेंटेंसेस अच्छे राइटर कभी भी नहीं लिखते हैं। अगर ये टू इन्फिनेटिव का ही पार्ट होता तो आपका राइटर खुद से इस चीज़ को चेक करके यहाँ पे टू ऐड कर देता और यहाँ भी टू ऐड कर देता। अब आप बोलोगे सर टू कैसे आ जाएगा, टू तो पहले आ चुका है। तुम्हारे दिमाग में कंफ्यूजन ना हो इसलिए इस राइटर ने इस बार टू को भी बार बार लगा के दिया है ताकि कंफ्यूजन को आप उससे बच सको। तो इस राइटर ने ऑफकोर्स टू नहीं लगाया, तो समझ जाओ, समझ जाओ ये मेन वर्ब के ही पार्ट हैं सारे के सारे। वेग सेंटेंस उसने नहीं बनाया है, उसने जानबूझ करके टू यहाँ नहीं लिखा है। टू लिख देता तो आप इसको इसका पार्ट मान लेते। उसकी पूरी प्लानिंग है कि ये जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये वर्ब है सेकंड और ये वर्ब थर्ड। तो इस हिसाब से मैं देखूं टू ना लगने की वजह से तो यूज्ड, इंजेमिनेटेड और set, V two V two V two ऐसे आपका सेंटेंस चल रहा है। आ गई बात समझ में? तो यहाँ पे एरर नंबर वन। अब आओ एरर नंबर दो पे, एट द फेस ऑफ। देखो at the face of English में फ्रेज होता है, लेकिन सही फ्रेज है इन द फेस ऑफ। अब ये चीज़ आपको पढ़ने से पता लगेगी, in the face of difficulty, in the face of a defeat, in the face of a disaster, है ना, सामना करते हुए किसी चीज़ का, इन द फेस ऑफ ना कि एट द फेस ऑफ। तो ये फ्रेज ही गलत लिखा हुआ है, एरर नंबर दो। अब आ जाओ एरर नंबर तीन पे, थोड़ा सा साइड में लेके चलते हैं आपको। एरर नंबर तीन है, चलो इसको बाद में लेंगे, पहले इसी को ले लो। ये जो आप देख रहे हो वर्डेड, ये है वर्ब की थर्ड फॉर्म। वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होती है? एडजेक्टिव होती है जब बिना हैज हैव या हैड के आ जाए। स्पीच कैसी है? जो केयरफुल वर्डेड है। एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने के लिए आप दूसरी एडजेक्टिव को यूज़ करोगे या एडवर्ब को यूज़ करोगे? सर एडवर्ब को यूज़ करेंगे। लेकिन अगर केयरफुल नाम के वर्ड को मैं अभी डिक्शनरी में डालूं, केयरफुल नाम के वर्ड को अभी डिक्शनरी में डालूं तो निकलेगा एडजेक्टिव, और इस वर्ड के नीचे जाऊंगा तो ये निकलेगी, इसकी एडवर्ब फॉर्म क्या होगी? केयरफुली।
केयरफुली। ये वर्ड वेब डिक्शनरी है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। गूगल में सर्च करो वर्ड वेब फ्री डिक्शनरी, इसको डाउनलोड कर लो। किसी भी वर्ड की आपको सारी फॉर्म्स दिखा देगी, है ना। पीसी में चलती है ये, मोबाइल वोबाइल में मुझे पता नहीं है, शायद हो या ना हो, चेक कर लेना। पीसी के अंदर ये फ्री डिक्शनरी है, इसको ज़रूर से यूज़ किया करो। तो मुझे यहाँ पे एडजेक्टिव के लिए एडवर्ब चाहिए होती है, इतना तो पता ही है। तो यहाँ पे केयरफुल जो एडजेक्टिव है इसको बना दूंगा एडवर्ब और लिख दूंगा केयरफुली। कैसी वर्डेड है? केयरफुली वर्डेड है सर। वर्डेड एडजेक्टिव के लिए केयरफुल एडवर्ब को मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब आ जाओ चौथी एरर, तीन मिल चुकी ना। पहली एरर थी इंजेमिनेटेड, यहाँ टू नहीं है तो मतलब ये वर्ब है, वर्ब है तो सेकंड फॉर्म लगाओ। सेकंड है यहाँ पे इन होना चाहिए, थर्ड है यहाँ पे केयरफुली होना चाहिए। अब चौथी निकाल लेते हैं, आ जाओ। चौथी ये है कि ये सारे जो फ्रेजेज आप देख रहे हो ना, ये इनमें से जो ब्लैक वाला है, ब्लैक वाला, इसको बोलते हैं रिडंडेंट वर्ड्स। रिडंडेंट का मतलब होता है अननेसेसरी। अब देखो रिडंडेंट क्यों है। मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ रिटर्न बैक, रिटर्न का मतलब होता है वापस आना, इसके साथ में मैंने बैक भी लगा दिया। तो जब रिटर्न में वापस आना ही है तो बैक की क्या जरूरत है रिटर्न नाम की वर्ब के साथ। तो रिटर्न वर्ब के साथ में बैक नाम के इस प्रेपोजिशन या एडवर्ब को आप यूज ना करें। वैसे गिफ्ट, गिफ्ट वही होता है जो मुफ्त में हो, जिसके पैसे लग गए वो काहे का गिफ्ट। तो गिफ्ट के आगे फ्री लगाने की आपको जरूरत नहीं है। सडन क्राइसिस, क्राइसिस वही होता है जो अचानक से आए, सडन हो। सरप्राइज वही होता है जो अनएक्सपेक्टेड हो, जिसके बारे में आपको पता ना हो। रिजल्ट वही होता है जो लास्ट में निकल करके आए। फंडामेंटल्स या बेसिक्स वही होते हैं जो बिल्कुल आधारभूत होते हैं। मेमोरीज वही हैं जो पास्ट की होंगी, फ्यूचर की मेमोरीज आप नहीं बना सकते हो। प्लान्स वही होते हैं जो फ्यूचर के होंगे, आप फ्यूचर को ही हमेशा प्लान करते हो, पास्ट को कैसे प्लान करोगे। फैक्ट्स वही है जो सच है, जो सच नहीं है वो फैक्ट नहीं है, वो वैसे लाई बन जाता है। आउटकम और रिजल्ट एक ही बात है, तो फाइनल आखिरी एंड आउटकम के आगे लगाने की जरूरत नहीं है। ट्रेजेडी हमेशा टेरिबल होगी, कोई भी प्लेजेंट ट्रेजेडी आपने नहीं सुनी होगी। ऐसी ट्रेजेडी जिसमें आपको मजा आए, ट्रेजेडी हमेशा टेरिबल होगी, आपको दुख देके जाएगी। तो ये सारे जो मैंने डार्क किए हुए वर्ड्स, इनको बोलेंगे रिडंडेंट वर्ड्स। अब जब भी आपको ये वर्ड्स इंग्लिश में कहीं भी किसी सेंटेंस में दिखें तो यहाँ पे एरर बन जाती है सेंटेंस इंप्रूवमेंट की। आप अगर एंड रिजल्ट लिख रहे हो ना तो ये गलत नहीं है, ग्रामेटिकली सही है, लेकिन आप सेंटेंस को इंप्रूव कर सकते हो अगर आप एंड को निकाल दें। अब इस सेंटेंस में भी देख लो क्या हुआ है। अपने सेंटेंस में लास्ट में लिखा हुआ है फ्यूचर प्लान्स। अब ये गलत नहीं है, लेकिन अगर इंप्रूव करना चाहूँ तो फ्यूचर को प्लान्स के आगे से रिमूव कर दूंगा। प्लान्स वही हैं जो फ्यूचर के हैं, है ना, प्लान्स वही हैं जो, जो फ्यूचर के हैं। चलो अब देखो एरर नंबर चार, लास्ट एरर है अपनी, पाँच नंबर या चार नंबर जो भी है, बड़ी प्यारी एरर है, हु, विच, दैट या व्हाट के बीच की एरर। आपने रिलेटिव प्रोनाउंस मेरे साथ किए हुए हैं। हु आता है ऐसी चीज़ों के लिए जो ह्यूमंस हों, प्रॉपर नाउन्स हों, जिन चीज़ों का एंटीसीडेंट ह्यूमन होता है और प्रॉपर नाउन होता है, हु को यूज़ करते हैं। जिनका एंटीसीडेंट नॉन ह्यूमन होता है लेकिन प्रॉपर नाउन होता है, हम विच को यूज़ करते हैं। और ऐसे चीज़ें जिनका एंटीसीडेंट ह्यूमन या नॉन ह्यूमन कोई भी हो लेकिन कॉमन नाउन होता है, उसके लिए हम दैट को यूज़ करते हैं। और हम व्हाट को यूज़ करते हैं जब कोई एंटीसीडेंट आपको दिया ही ना हुआ हो। प्रैक्टिकली बता देता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। The police have arrested Manoj who which that या what is my neighbour. Police ने अरेस्ट कर लिया है मनोज को जो मेरा पड़ोसी है। अब मुझे बताओ ये पूरा का पूरा क्लोज जो आएगा ये किसके बारे में बता रहा है? सर ये मनोज के बारे में बता रहा है। मनोज कौन? मनोज जो मेरा पड़ोसी है। ये पूरा का पूरा फ्रेज जो है ना, यह क्लोज है, इसका एंटीसीडेंट है मनोज, जिसके लिए रिलेटिव क्लोज, रिलेटिव क्लोज आते हैं वो नाउन रिलेटिव क्लोज का एंटीसीडेंट बन जाता है। अब मुझे बताओ मनोज किस तरह का नाउन है? सर प्रॉपर नाउन है और ह्यूमन है, तो मैं यहाँ पे प्रॉपर नाउन ह्यूमन एंटीसीडेंट के लिए यूज करूंगा हु को। पुलिस आप, police have arrested Manoj who is my neighbour. समझ में आ गई? दूसरा देखो, police have found the knife who which that या what was use to commit the crime. Police वालों ने ढूंढ लिया है उस चक्कू को, उस छुरे को जिसको यूज किया गया था क्राइम को कमिट करने के लिए। अब मुझे बताओ ये पूरा जो क्लोज है ये किसके बारे में बता रहा है? चक्कू के बारे में बता रहा है सर। कौन सा चक्कू? जिसको इस्तेमाल किया था, किया गया था कानून जो है क्राइम को करने के लिए। तो चक्कू जो है ना इसका पूरे क्लोज का एंटीसीडेंट बन गया। और चक्कू क्या है? एक कॉमन नाउन है, ह्यूमन हो चाहे नॉन ह्यूमन हो, कॉमन नाउन्स के लिए हम यूज करते हैं दैट को। समझ में आ रही है ना बात? पहले में हु, दूसरे में दैट। अब तीसरे में देख लो, the Reserve Bank of India, आगे द लगा लेना, the Reserve Bank of India who which that या which is India central bank is trying to curb inflation. Reserve Bank of India जो इंडिया का सेंट्रल बैंक है वो कोशिश कर रहा है इन्फ्लेशन को कर्ब करने की, कंट्रोल करने की महंगाई को। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए पूरा क्लोज आया है, ये क्लोज बता रहा है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो इंडिया का सेंट्रल बैंक है, इसका एंटीसीडेंट क्या हो गया? एक प्रॉपर नाउन हो गया लेकिन नॉन ह्यूमन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कोई इंसान नहीं है, तो इस केस में मैं यूज कर दूंगा विच को। मेरे ख्याल से इससे लॉजिकली आप नहीं सीख पाओगे ना, बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन आपको चीज़ों की दे रहा हूं। अब देखो लास्ट वाला, ये दोनों सेंटेंसेस थोड़े से डिफरेंट है। She didn't tell me, she didn't tell me what who which या that I didn't know before. उसने मुझे ऐसा कुछ भी नहीं बताया जो मुझे पहले से नहीं पता था। अगर ये पूरा क्लोज मैं यहाँ पे देखना चाहूँ, पूरा क्लोज मैं यहाँ पे देखना चाहूँ जो मुझे नहीं पता था, इसका एंटीसीडेंट कहाँ है? इसका एंटीसीडेंट कहाँ है? इसका एंटीसीडेंट मी हो सकता है क्या? नहीं सर, ये मी के लिए नहीं आया, ये उस चीज़ के लिए आया जो मुझे नहीं पता था। She didn't tell me who which that या what I didn't know before. तो ये जो चीज़ है ना जो मुझे पहले नहीं पता थी, सेंटेंस में इसको कहीं भी नहीं लिखा गया है, इस चीज़ का कोई एंटीसीडेंट है ही नहीं। पहले जो प्रोनाउन रखा हुआ है वो है मी, मी के मी तो इसका एंटीसीडेंट बिल्कुल नहीं बनेगा, ये मेरे लिए नहीं आया है क्लोज, ये उस चीज़ के लिए आया है जो मुझे नहीं पता थी। तो इस केस में when you have no antecedent you should use the relative pronoun what.
आ रही है बात समझ में? इसलिए हु, विच या दैट यहाँ पे नहीं आएगा। I don't know who, which, that या what you are talking about, मुझे नहीं पता तुम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हो। तो तुम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हो वो चीज़ तो सेंटेंस में कहीं है ही नहीं। नो वर्ब के लिए ये पूरा क्लोज नहीं आया है, इसका एंटीसीडेंट कहीं है ही नहीं, तो यहाँ पे आएगा व्हाट। समझ में आ गई बात? इस तरीके से आप व्हाट को यूज़ करते हैं। अगर इस फॉर्मूला को लगाया जाए, अब मुझे बताओ, खान साहब ने यूज़ किया डिफेंड करने के लिए। अब देखो किस चीज़ को डिफेंड करने के लिए, जिसको वो अपनी पॉलिटिकल लेगेसी कॉल करता है, जिसको अपनी पॉलिटिकल लेगेसी कॉल करता है, कौन सी चीज़, चीज़ कहाँ है वो, वो चीज़ तो लिखी नहीं हुई। आ रही है बात समझ में? वो चीज़ तो लिखी हुई नहीं, यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन से पहले कोई एंटीसीडेंट ही नहीं है, ये बिना एंटीसीडेंट वाला रिलेटिव प्रोनाउन है। यहाँ लिखो व्हाट, तो ये है सर एरर नंबर 5। समझ गए? लास्ट वाला थोड़ा लंबा था लेकिन बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है, डिटेल में करवाना पड़ा मुझे, शायद अब इससे आपको लॉजिकली समझ में आ गया होगा हु, विच, दैट और व्हाट कैसे यूज़ करना है। आ जाओ नेक्स्ट सेंटेंस पे। बाकी ये सारे कॉन्सेप्ट्स बेसिक्स की क्लासेस में हो चुके हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी के लिए, जाके आप फ़ायदा ले सकते हैं। अब नेक्स्ट सेंटेंस अपना वैसे ही पढ़ना है इसको बिल्कुल उसी तरीके से, ठीक है। कह रहा the committee investigated into the deadly 2021 attack by a mob on the US Capitol building has painted a clearly picture of the attempt by former President Trump to overturn the results of the 2020 presidential election and declared that he damaged the US government and purposefully investig-, instigate violence to cling to power, creating maximum endanger for the American democracy. कम से कम 5 से 6 एरर्स इसके अंदर आपको मिलेंगी। कह रहा है जो कमेटी है इसने इन्वेस्टिगेट किया, इसने छानबीन की, और किस चीज़ में छानबीन की? 2021 के उस हमले में जो बड़ा डेडली था, जो बड़ा मारक या घातक था। और किसके द्वारा हमला था? बाय लगा के बता रहा है, एक भीड़ के द्वारा। और हमला किस पे किया गया था सर? अटैक किया गया था अमेरिका की कैपिटल बिल्डिंग में, अमेरिका की उस बिल्डिंग में जहाँ पे संसद बैठती है। कैपिटल बिल्डिंग मतलब किसी भी देश की संसद बैठने वाली बिल्डिंग। कह रहा है कमेटी जो है ना, इसने इन्वेस्टिगेट किया था इस पूरे हमले को और पेंट किया है एक क्लियर पिक्चर को। पेंट अ क्लियर पिक्चर का मतलब है तस्वीर को साफ करना। तो इसने एक साफ तस्वीर की है उस कोशिश की, उस अटेम्प्ट की जो इनके पुराने प्रेसिडेंट ट्रंप के द्वारा किया गया था, जो कोशिश और किस चीज़ के लिए की गई थी? ओवरटर्न करने के लिए, कैंसिल करने के लिए, औंधा कर देने के लिए, रिवर्स कर देने के लिए। ओवरटर्न मतलब रिवर्स कर देना। और किसको? नतीजों को 2020 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के।
और कह रहा है एंड इसी कमेटी ने जिसने पहले इन्वेस्टिगेट किया, फिर इस कमेटी ने पेंट किया पिक्चर को, इसी कमेटी ने डिक्लेयर भी कर दिया दैट वो ये कि कि ट्रंप नाम का जो आदमी है इसने डैमेज किया था एक तो अमेरिका की सरकार को, और दूसरा जानबूझ करके इसने इंस्टिगेट किया था, भड़काया था वहाँ पे वायलेंस को। तो इसने दो काम किए थे, डैमेज एंड इंस्टिगेट वायलेंस को। अच्छा क्यों किए ये? ताकि ये क्लिंग टू करे, चिपका रहे पावर से। क्लिंग टू करना मतलब किसी चीज़ पे पकड़ या होल्ड बनाए रखना, ताकि ये ताकत से चिपका रहे। और ये काम इसने किया था क्रिएट करते हुए, बनाते हुए बहुत ज़्यादा मैक्सिमम एंडेंजर की, खतरे की सिचुएशन को अमेरिकन डेमोक्रेसी के लिए, वहाँ के गणतंत्र के लिए। आप बोलोगे सर ये सेंटेंस ही अपने आप में महाभारत है, मैं इसमें से एरर कैसे निकालूंगा? जिस दिन इस लेवल की तैयारी करोगे ना अंग्रेजी में, किसी भी सब्जेक्ट में ले लो, अंग्रेजी की बात क्यों करते हो, जिस दिन इस लेवल की तैयारी करोगे उस दिन आप टॉपर्स की लिस्ट में शुमार हो जाओगे। टॉपर्स यहीं से अपनी तैयारी करते हैं भाई, वो सिंपल सिंपल दो दो दस दस वर्ड के सेंटेंसेस से कोई प्रैक्टिस नहीं होती, पेपर में वैसे सेंटेंस नहीं आते हैं। चलो अब इसको अपने ब्रेक करेंगे सेंटेंस को, मीनिंग आपने निकाल लिया है। कमेटी ने इन्वेस्टिगेट किया 2021 के अटैक में जो एक मॉब के द्वारा था, यूएस की कैपिटल बिल्डिंग पे था, पेंट किया है एक क्लियरली पिक्चर को, साफ साफ पिक्चर को, उस कोशिश की जो अटेम्प्ट किया था ट्रंप ने ताकि वो चेंज कर पाए, ओवरटर्न कर पाए नतीजों को अपने उस इलेक्शन की जो ये हार गया था 2020 वाला। और कमेटी ने डिक्लेयर भी कर दिया कि इस ट्रंप ने डैमेज किया था अमेरिका की सरकार को और जानबूझ के भड़काया था वहाँ पे हिंसा को, वायलेंस को, ताकि ये ट्रंप नाम का आदमी चिपका रहे पावर से, सत्ता पे विराजमान रहे। और ये काम किया इसने क्रिएट करते हुए बहुत ज़्यादा डेंजर या एंडेंजर की सिचुएशन को, खतरे को पूरे के पूरे अमेरिकन जनतंत्र संविधान के लिए। अब इसको ब्रेक कर रहा हूँ, एक एक एरर आपके सामने देखो खुद से आएगी। द कमेटी आपका सब्जेक्ट है, कैसे पता लगा? सेंटेंस का पहला नाउन जिसके पहले कोई वर्ब नहीं, कोई प्रेपोजिशन नहीं, आपका सब्जेक्ट बन जाएगा। सब्जेक्ट मुझे चाहिए भी था, अपने आप इस नाउन को मैं सब्जेक्ट बना लूंगा। अब देखो सब्जेक्ट की वर्ब है इन्वेस्टिगेटेड, सामने ही दिख रही है, कोई झंझट ही नहीं है, सब्जेक्ट और वर्ब आजू बाजू रखे हैं। इनटू प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है 2021 का अटैक। तो 2021 अटैक जो है एक कंपाउंड नाउन है, इस इनटू के बारे में बता रहा है। इनटू किसके अंदर? इनटू 2021 अटैक। डेडली जो है, डेडली एक एडजेक्टिव है, अटैक को मॉडिफाई कर रहा है 2021 के। बाय प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है मॉब, मॉब का मतलब होता है भीड़, प्रेपोजिशन को ऑब्जेक्ट देना ही है। ऑन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है US Capitol building. US Capitol building एक कंपाउंड नाउन है, वो वाली बिल्डिंग जहाँ पे अमेरिका की पार्लियामेंट बैठती है। अब देखो एक वर्ब आई है यहाँ पे हैज पेंटेड और एक वर्ब आई है यहाँ पे इन्वेस्टिगेटेड इनटू। तो दिक्कत क्या है सर? दिक्कत ये है कि ये तो इन्वेस्टिगेटेड होगी वर्ब नंबर वन और ये हो गई वर्ब नंबर टू।
हो सकता है ना ऐसा? भाई ये सब्जेक्ट नंबर वन है, ये सब्जेक्ट नंबर वन है, इसने वर्ब नंबर वन ले ली, 1.1 मान लेता हूँ इन्वेस्टिगेटेड को, और वर्ब 1.2 मान लेता हूँ पेंटेड को, ठीक है। एक ही सब्जेक्ट की दो वर्ब्स हैं। आगे बढ़ते जाओ। अब पेंट किसको किया? एक पिक्चर को किया, क्लियरली ने इस पिक्चर को मॉडिफाई कर दिया, इस एडवर्ब ने इस नाउन को मॉडिफाई कर दिया। पिक्चर एक नाउन है, पेंट का ऑब्जेक्ट है, वर्ड से रिप्लाई कर रहा है। और प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है अटेम्प्ट। बाय प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है प्रेसिडेंट ट्रंप। फॉर्मर एडजेक्टिव है, ये प्रेसिडेंट पुराना है, फॉर्मर है, आज का नहीं है। अच्छा, ये अटेम्प्ट किस चीज़ का था? अटेम्प्ट क्यों किया गया था? ये क्लियर पिक्चर जो उसने बनाई है, उस अटेम्प्ट की क्या पिक्चर है? ये अटेम्प्ट था ओवरटर्न करने के लिए। देखो नाउन से, ये जो डोनाल्ड ट्रंप का जो नाउन अटेम्प्ट है ना, जो इसने कोशिश की थी, इस नाउन के बारे में बताने वाला जो है एडवर्बियल, जो है इन्फिनेटिव है, ये समझ रहे हो, एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव है। ये इन्फिनेटिव तो है, ये तो आप देख ही रहे हो, ये नाउन के बारे में बता रहा है। अटेम्प्ट कौन सा था? अटेम्प्ट था ओवरटर्न करने वाला। तो अटेम्प्ट के लिए एडवर्बियल इन्फिनेटिव नहीं है, ये एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव है, नाउन को मॉडिफाई करने वाला। ओवरटर्न किसको करना है? रिजल्ट्स को। इन्फिनेटिव ने वर्ड से रिप्लाई किया रिजल्ट का, रिजल्ट इसको ऑब्जेक्ट बना लिया। ऑफ प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है 2020 का इलेक्शन। अब देखो एंड नाम की कंजंक्शन, पहली वर्ब आई थी 1.1 इन्वेस्टिगेटेड, दूसरी आई है 1.2 पेंटेड, तीसरी आई है 1.3 जो है डिक्लेयर्ड। आ रही है बात समझ में? 1.2 और 1.3। अब डिक्लेयर क्या किया? दैट कंजंक्शन है, सब्जेक्ट नंबर दो आ गया डैमेज्ड। कंजंक्शन के बाद नया सब्जेक्ट आ जाता है, एंड के बाद में भी आ सकता था नया सब्जेक्ट, लेकिन ये वर्ब से वर्ब को मिलाने वाली कंजंक्शन बन गई। दैट ऐसी कंजंक्शन नहीं है जो वर्ब से वर्ब को मिलाए, ये क्लोज से क्लोज को मिलाती है। तो दैट के बाद में आ गया सब्जेक्ट जो है ही। सब्जेक्ट नंबर दो, वर्ब है डैमेज्ड, वर्ब नंबर दो, डैमेज किसको किया? अमेरिका की गवर्नमेंट को, वर्ब से ऑब्जेक्ट बन गया यूएस गवर्नमेंट, कंपाउंड नाउन है, द लगा हुआ है, सरकारों के नाम के आगे द लगाना होता है। एंड देखो अब एंड, अब इसके बाद में पर्पसफुली इंस्टिगेट, देखो that he damage the US government and that he instigate violence. ये एंड जो है ना, एंड इसी सब्जेक्ट की नंबर दो की वर्ब दूसरी है, ये पहले वाली वर्ब से कंटिन्यूअस में नहीं चल रहा है। ये जो डिक्लेयर्ड है ना, ये वर्ब नंबर एक थी, ये वर्ब नंबर दो है, ये वर्ब नंबर तीन है। अब ये वर्ब नंबर चार मत मान लेना इसको, क्योंकि यहाँ पे एंड लग चुका है। जब एंड लगता है तो आप समझ जाते हो ये लास्ट आइटम है पूरी श्रृंखला में, पूरी सीरीज में। तो अब इसके बाद नई वर्ब इसकी नहीं आ सकती। अब जो ये वर्ब आई है ना, वो आएगी ही की। आ रही है बात समझ में? तो ही की पहली वर्ब है डैमेज्ड और दूसरी वर्ब है इंस्टिगेट। इंस्टिगेट किसको किया भाई? भड़काया किसको? इंस्टिगेट किया वायलेंस को, वायलेंस ने इंस्टिगेट से इसका रिप्लाई कर दिया। और क्यों भड़काया? भड़काया क्लिंग टू करने के लिए। ये क्लिंग टू एक इन्फिनेटिव बन गया, वाई का रिप्लाई कर रहा है एडवर्बियल इन्फिनेटिव ऑफ रीजन। क्यों भड़काया? क्लिंग टू करने के लिए, चिपकने के लिए। और किससे चिपकने के लिए? पावर से, यानी कि सत्ता से। अब देखो ये सारा काम कैसे हुआ। जब इसने ये सारा काम किया ना, इसने किया इसको करते हुए ये बन गया पी पी एस ए।
दो काम एक साथ हो रहे होते हैं, दूसरे काम को कोमा लगा करके वर्ब के आईएनजी फॉर्म से बताते हैं। तो इसने डैमेज किया, इंस्टिगेट किया पावर को, इसको करते हुए इस काम को, ये पीपीएस से बन गया प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन। और क्रिएटिंग किस चीज़ को क्रिएट किया भाई? वर्ब किसी भी फॉर्म में आ जाए, पार्टिसिपल, इन्फिनिटिव, जीरंट, अपना ऑब्जेक्ट अगर वर्ड से लेना चाहे तो वो ले सकती है। क्रिएट किया है एंडेंजर को, यानी कि खतरे को। मैक्सिमम एक एडजेक्टिव है, मैक्सिमम एंडेंजर मतलब सबसे ज़्यादा खतरा, फॉर प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है अमेरिकन डेमोक्रेसी, कंपाउंड नाउन। मैं जानता हूँ बहुत लंबा सेंटेंस है, लेकिन ये मैक्सिमम जो आप पढ़ सकते हो ना इंग्लिश में, उस लेवल पे आपको लाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल भी हार्ट लूज नहीं करना है, बल्कि ये सीखना है कि देखो सर कर सकते हैं और इतने स्टूडेंट्स करेंगे मेरे साथ दस हज़ार, तो मैं भी कर सकता हूँ, है ना। एक बार इसको मैं रिवाइज कर रहा हूँ, पूरे आपको स्ट्रक्चर को समझा रहा हूँ, फिर इसमें से निकालनी है एरर्स। कमेटी आपका सब्जेक्ट है नंबर वन, सब्जेक्ट नंबर दो है डैमेज्ड। सब्जेक्ट नंबर वन की तीन वर्ब्स हैं। पहली वर्ब है इन्वेस्टिगेटेड, वर्ब 1.1, दूसरी वर्ब है हैज पेंटेड 1.2, तीसरी वर्ब है डिक्लेयर्ड 1.3। दूसरा सब्जेक्ट है, इसकी दो वर्ब्स हैं, वर्ब 2.1 है डैमेज्ड और वर्ब 2.2 है इंस्टिगेट। ये दूसरी वर्ब इसी सब्जेक्ट की है, कैसे पता लगा? क्योंकि डिक्लेयर्ड से पहले एंड लगा हुआ था, इसकी चौथी वर्ब अब नहीं आ सकती। ये एंड लगाने का मतलब है ये लास्ट वर्ब है, तो ये जो एंड के बाद आप वर्ब देख रहे हो, ये इसकी वर्ब कंटिन्यूएशन में नहीं बनेगी। अब बाकी चीज़ें क्या हैं? इनटू एक प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है इसका 2021 अटैक, डेडली एक एडजेक्टिव है, बाय एक प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है इसका मॉब यानी कि भीड़, ऑन प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है यूएस कैपिटल बिल्डिंग, पेंट किया है एक पिक्चर को, पिक्चर पेंट वर्ब का ऑब्जेक्ट है, क्लियरली एक एडवर्ब है, इस नाउन को मॉडिफाई कर रही है, ऑफ प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है अटेम्प्ट, बाय प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है प्रेसिडेंट ट्रंप, एक कंपाउंड नाउन है, फॉर्मर एक एडजेक्टिव है, पुराने प्रेसिडेंट के बारे में बता रहा है, एडजेक्टिव जो है प्रेसिडेंट को मॉडिफाई कर रहा है। टू ओवरटर्न यहाँ पे एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव है, वो वाला अटेम्प्ट जो ओवरटर्न करने वाला था, ओवरटर्न करना मतलब औंधा करना, किसी चीज़ को रिवर्स करना। ओवरटर्न नाम के इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है रिजल्ट्स, व्हाट का रिप्लाई कर रहा है। ओवरटर्न किसको करना था? नतीजों को, रिजल्ट्स को। ऑफ प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है 2020 इलेक्शन, एंड कंजंक्शन से तीसरी वर्ब रखी हुई है, मिली हुई है। दैट प्रेपोजिशन के बाद, दैट कंजंक्शन के बाद सब्जेक्ट नंबर दो आया है, इसकी वर्ब होगी डैमेज्ड, पहली वाली डैमेज वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया यूएस गवर्नमेंट, एंड के बाद दूसरी वर्ब होगी इन्वेस्टिगेट, इंस्टिगेट। ये एडवर्बियल ये एडवर्ब है, इसको इंस्टिगेट को मॉडिफाई कर रही है। वो वाली इंस्टिगेशन जो पर्पसफुली हुई है, जो जानबूझ के हुई है, है ना, पर्पसफुली एक जो एडवर्ब है। इंस्टिगेट किया है वायलेंस को, वायलेंस इंस्टिगेट का ऑब्जेक्ट है। टू क्लिंग यहाँ पे एक एडवर्बियल इन्फिनिटिव ऑफ रीजन है। ये सब काम इसलिए किया गया ताकि क्लिंग किया जा सके, क्लिंग टू किया जा सके, चिपका जा सके पावर से। टू प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है पावर। क्रिएटिंग यहाँ पे पीपीएसए है, ये सब काम किया मैक्सिमम डेंजर को क्रिएट करते हुए। पीपीएसए प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन, इसका ऑब्जेक्ट है एंडेंजर नाम का नाउन, मैक्सिमम एक एडजेक्टिव है, इसको मॉडिफाई कर रहा है। फॉर प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है अमेरिकन डेमोक्रेसी कंपाउंड नाउन। बनी सारी कहानी, बड़ा इजीली प्रोसेस किया जा सकता है, सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है। मैं कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हो। अब एरर्स को निकालेंगे फटाफट से।
सबसे सिंपल वाली एरर से निकालूं पहले। देखो सबसे सिंपल एरर है, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे पर्पसफुली है और इंस्टिगेट नाम की इसके बाद वर्ब है। पर्पसफुली क्या है, एक एडवर्ब होती है, इसका मतलब होता है जानबूझ करके। वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब आ जाती है। वैसे ही वर्ब के अलावा अगर कोई एडजेक्टिव हो उसको मॉडिफाई करने के लिए भी एडवर्ब को यूज़ किया जा सकता है। लेकिन क्लियरली जो है ना, क्लियरली ये एक नाउन को मॉडिफाई कर रही है। अगर आप क्लियरली को डिक्शनरी में अभी टाइप करो क्लियरली, तो आप देखोगे क्लियरली तो एक एडवर्ब निकल करके आएगी। क्या एडवर्ब्स नाउन को मॉडिफाई कर सकती है? सर बिल्कुल नहीं कर सकती है। तो कहने का मतलब क्या है, इस एडवर्ब को इसकी एडजेक्टिव फॉर्म में चेंज करो, नाउन से मॉडिफाई करवाओ। तो इसकी एडजेक्टिव फॉर्म क्या है, नीचे लिखी हुई है, देखो क्लियर, क्लियर, और ये बन गया एडजेक्टिव। तो सबसे पहले मैं इस वर्ब को, सॉरी इस एडवर्ब को एडजेक्टिव में चेंज करूंगा ताकि इस नाउन से ये सेटिंग बिठा सके। ठीक है, एरर नंबर वन। अब देखो एरर नंबर दो, जब इसने डैमेज किया था यूएस की गवर्नमेंट को, तभी क्या इसने जानबूझ करके इंस्टिगेट नहीं किया था वायलेंस को? ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो क्या ये वर्ब की सेकंड फॉर्म नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी है तो ही के हिसाब से तो इंस्टिगेट्स आना चाहिए। हालांकि मीनिंगफुली वो करेक्ट नहीं है, उसने डैमेज किया था और वो इंस्टिगेट करता है, ऐसा अलग अलग जो है एक सेंटेंस में नहीं आएगा। मान लो लगाना भी चाहते तो इंस्टिगेट्स लिखते अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी लगानी होती ही के हिसाब से। तो ये ना तो फर्स्ट फॉर्म है बल्कि सेकंड फॉर्म के आगे से डी को निकाल के इसको गलत बनाया हुआ है। एरर नंबर दो। अब आ जाओ एरर नंबर तीन, क्रिएट करना है एंडेंजर को। एंडेंजर को भी डिक्शनरी में चेक करो, एंडेंजर ये बार बार मैं डिक्शनरी में इसीलिए दिखा रहा हूँ, आप चेक करके सीख सको। एंडेंजर का मतलब होता है किसी चीज़ को खतरे में डालना, इसको इम्पेरिल करना भी बोलते हैं। इसका सिनोनिम निकलेगा देखो इम्पेरिल, किसी को खतरे में डालना। एंडेंजर और इम्पेरिल दोनों वर्ब्स हैं, इनकी नाउन फॉर्म होती है डेंजर। एंडेंजर की नाउन फॉर्म होती है डेंजर और इम्पेरिल की नाउन फॉर्म होती है पेरिल। आ रही है बात समझ में? तो अगर पीपीएसए को ऑब्जेक्ट दिया है एंडेंजर तो क्या वर्ब दे पाओगे? आ रही है बात समझ में? वर्ब नहीं दे पाओगे ना, इसको आपको नाउन फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। एंडेंजर की नाउन फॉर्म बना दूंगा मैं, क्या बना दूंगा? डेंजर। ठीक है ना। तो वर्ब जो है कभी भी वर्ब जो है दूसरी वर्ब को ऑब्जेक्ट नहीं बनती है। तो यहाँ पे इसकी नाउन फॉर्म मेरे पास रखी है तो मैं उसको यूज़ करूँगा। अगर मान लो नाउन फॉर्म ना होती, आप कह देते सर इसकी नाउन फॉर्म तो है ही नहीं, तो आपको इसको वर्ब की आईएनजी फॉर्म में चेंज कर देना होता। वो तब जब इसकी नाउन फॉर्म नहीं है। नाउन फॉर्म है ना डेंजर तो नाउन बना दो, नाउन फॉर्म नहीं है तो इसको जीरेंड बना दो, कम से कम नाउन के जैसा तो दिखने दो उसको। तो ये हो गई एरर नंबर तीन। अब आ जाओ एरर नंबर चार पे। एरर नंबर चार है सर क्लिंग टू। इंग्लिश में फ्रेज है क्लिंग टू, बीच में लगा होता है on. Cling on to something phrasal verb है इंग्लिश में, जो बताती है किसी चीज़ को जकड़े रहना, किसी चीज़ को पकड़े रहना, छोड़ने से मना कर देना। तो क्लिंग टू जो ये शायद फ्रेजल वर्ब आपको शायद ना आती हो, थोड़ा सा ध्यान कर लो, सीख लो आज। एक्चुअल फ्रेजल वर्ब आपको यूज़ करनी थी क्लिंग ऑन टू पावर। समझ में आ गई? ये होगी एरर नंबर चार। अब आ जाओ एरर नंबर पाँच पे। आ, एरर नंबर पाँच ये है सर, इन्वेस्टिगेट एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद में कभी कोई प्रेपोजिशन नहीं आएगी। तो क्या करेंगे, इसको अलग से लेके समझते हैं। ये सारी वो वर्ब्स हैं, देखो लेफ्ट में वर्ब है, राइट में नाउन्स हैं, ये एक जैसे दिखने वाले हैं। हीड वर्ब भी है, हीड नाउन भी है, ऑर्डर वर्ब भी है, ऑर्डर नाउन भी है, स्ट्रेस वर्ब भी है, स्ट्रेस नाउन भी है। जब ये सारे वर्ड्स वर्ब फॉर्म में हों तो इनके बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं आती, ट्रांजिटिव वर्ब्स हैं। लेकिन जब ये सब नाउन फॉर्म्स में आते हैं तो इनके बाद में प्रेपोजिशन फिक्स्ड है। तो सेंटेंस में आपको चेक करना पड़ेगा वो वर्ब है या नाउन है, उसके हिसाब से आपको प्रेपोजिशन को देखना है। अब हमारे वाले केस के अंदर आप देख रहे हो इन्वेस्टिगेट नाम की वर्ब को, इन्वेस्टिगेटेड देख रहे हो वर्ब की सेकंड फॉर्म, इसके बाद में इनटू आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। इन्वेस्टिगेशन नाम के नाउन के बाद में इनटू आता है, इन्वेस्टिगेट नाम की वर्ब के बाद में इनटू नहीं आता है। कुछ एक सेंटेंसेस मैं आपको करवा देता हूँ, ये वाला रूल आपका थोड़ा सा रिवाइज हो जाए। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक तो पहले स्क्रीनशॉट ले लो इसका, बार बार आपको रिवाइज करना है इसको। अब मैं कुछ सेंटेंसेस आपके सामने दिखा रहा हूँ। The forces attacked on the army at night time, the forces made an attack on the enemy at night time. Forces ने अटैक किया एनिमी पे रात के वक्त, और फोर्सेज ने मेक किया एक अटैक को एनिमी पे रात के वक्त। मीनिंग सेम है। पहले वाले केस में अटैक्ड है वर्ब, वर्ब की सेकंड फॉर्म। दूसरे वाले केस में वर्ब है मेड और इसका ऑब्जेक्ट है attack. Made what? Made an attack. What का रिप्लाई कर रहा है ना वर्ब से। तो यहाँ पे जो वर्ब का रिप्लाई करने वाला है ये है नाउन, और यहाँ पे है ये वर्ब। तो वर्ब में अटैक के बाद ऑन नहीं आता, अटैक के बाद वर्ब जो है ऑन नहीं लेती, लेकिन नाउन अपने बाद में ऑन लेता है। आ रही है बात समझ में? वैसे ही to access to these funds beneficiaries will approach the DM. Funds को एक्सेस करने के लिए, इन पैसों को पाने के लिए लाभार्थी जो है बेनिफिशरी वो डीएम को अप्रोच करेगा, कलेक्टर के पास जाएगा। यहाँ भी वही है, to have access to these funds beneficiaries will approach the DM. Again देख लो, एक्सेस के बाद में टू लगाया हुआ है, एक्सेस के बाद में टू लगाया हुआ है, लेकिन यहाँ पे टू एक्सेस एक इन्फिनेटिव है, एक वर्ब है, चाहे सेमी वर्ब फॉर्म में इन्फिनेटिव फॉर्म में, लेकिन यहाँ पे इन्फिनेटिव है टू हैव, और इस इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है एक्सेस नाम का नाउन। तो ये एक्सेस वर्ब है, ये एक्सेस नाउन है, इसके बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं आएगी और इसके बाद में टू आएगा। समझ गए? बस यही कॉन्सेप्ट है। दो सेंटेंसेस मैंने आपके सामने और लिख दिए हैं, इनको सभी लोग सही करेंगे। यहीं पॉज कर रहा हूँ वीडियो को मैं। दो सेंटेंसेस आपके सामने लिख दिए हैं। क्या हीड के बाद में टू आएगा, क्या स्ट्रेस के बाद में ऑन आएगा, कैसे आएगा कैसे नहीं आएगा, सही करके कमेंट्स में जरूर से पोस्ट करना। तो ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, बस इसी के ऊपर पूरा कॉन्सेप्ट टिका हुआ है, ठीक है। हीड जो है, हीड वर्ब फॉर्म में नो प्रेपोजिशन, नॉन फॉर्म में टू लेगी, और इसी तरीके से स्ट्रेस वर्ब फॉर्म में नो प्रेपोजिशन, नॉन फॉर्म में ऑन लेगी, है ना, देख लेना। चलो, तो ये कॉन्सेप्ट भी हो गया आपका, ये वाला भी हो गया। तो ये होगी चार या पाँच नंबर एरर। कितनी एरर्स होगी? एक, ये होगी इन्वेस्टिगेटेड दो, अच्छा तीसरी एरर होगी तीन, ठीक है, ये एडवर्ब है, ये जो है वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म। चौथी एरर होगी इंडेंजर, पांचवी हो गई क्लिंक। अब आ जाओ छठवीं एरर। मुझे ये बताओ, ये अगर वर्ब है और ये पहली है, ये दूसरी है और ये तीसरी है डिक्लेयर्ड, ठीक है, ये पहली है, ये दूसरी है और ये तीसरी है, है ना? तो क्या इसके पहले कॉमा नहीं होना चाहिए था क्या? पहली वर्ब के बाद कॉमा, दूसरी वर्ब और फिर एंड के बाद में तीसरी वर्ब होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? तो एक तो आपको शक मिला ये वाला कि यहाँ पे कॉमा होना चाहिए था। दूसरा, ये वर्ब लिखी हुई है वर्ब की सेकंड फॉर्म में, ये लिखी हुई है प्रेजेंट टेंस में, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, हैज प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, और ये लिखी हुई है अगेन वर्ब की सेकंड फॉर्म में। हो सकता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में हो, हैज प्लस वी थ्री भी हो सकता हो, लगी हो। क्या टेंसेस को मिक्स किया जाता है एक सेंटेंस में, पास्ट और प्रेजेंट को? नहीं सर। अगर ये ऐसे चल रही है तो ये भी ऐसे चलने वाली थी। अगर ये we to है तो ऑफकोर्स ये भी we to ही होने वाली थी। तो इससे मुझे एक और आइडिया मिला, एक तो यहाँ कॉमा नहीं लगा और एक यहाँ पे हैज लगा हुआ है जो कि यहाँ नहीं लगा हुआ। कहने का मतलब पता है क्या है, एक्चुअल में इन दोनों में से एक जो है ना, एक ही वर्ब है, दूसरा एडजेक्टिव है। अब आपको चेक करना है कौन एडजेक्टिव है कौन वर्ब है। देखो कैसे पता लगेगा। इस हैज पेंटेड को वर्ब मानने के अलावा कोई चारा आपके पास नहीं है। हैज आ गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई है तो वर्ब है। मुझे इससे ये पता लगा कि ये तो वर्ब है और ये भी हैज डिक्लेयर्ड है, सेंटेंस का टेंस भी बिल्कुल ठीक हो गया, ये भी वर्ब है। ये कमिटी सब्जेक्ट नंबर वन, इसकी verb number one has painted, verb number two has declared, ये दोनों वर्ब्स हैं। लेकिन ये वर्ब नहीं है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ये एक एडजेक्टिव है। आप उस कमेटी की बात कर रहे हो जिसने इन्वेस्टिगेट किया है इस डेडली अटैक में, और जब भी आप इन्वेस्टिगेट करने वाले होते हो तो आप प्रेजेंट पार्टिसिपल को यूज करते हो। एक्चुअल में सेंटेंस ऐसा बना है, द कमिटी इन्वेस्टिगेटिंग, वो कमेटी जिसने इन्वेस्टिगेट किया है या करने वाली है, the committee investigating into the deadly attack, into तो निकल ही जाएगा, इनटू तो है ही नहीं। Investigating the deadly attack by a mob on the US Capitol building has painted a clear picture and declared that. आ रही है बात समझ में? ये हैज से पूरा सेंटेंस बन गया, हैज पेंटेड हैज डिक्लेयर्ड। ये एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव की गलत फॉर्म यूज हुई है, यहाँ पे लिखना चाहिए मुझे इन्वेस्टिगेटिंग, इन्वेस्टिगेटिंग, क्योंकि अगर ये वर्ब है तो फिर ये वर्ब नहीं है, प्रेजेंट और पास्ट को मिक्स नहीं किया जाता। तो ये थी सर एडवांस्ड एरर, छः नंबर एरर। मुझे पता है ये एरर बहुत कम लोगों को मिली होगी, शायद मुश्किल से दस हज़ार लोग इस वीडियो को देखेंगे तो दस को भी नहीं मिली होगी, पर ठीक है, आज सीख रहे हो, कल को कहीं एक, एक दो बार और देखोगे तो आपको आइडिया लगना शुरू हो जाएगा कि ऐसे एरर्स कहाँ पे रखी होती हैं।
चलिए रैप अप करेंगे सेशन को, आज लंबा हो गया काफ़ी। आ जाओ अपने लास्ट में क्विज पे, क्वेश्चंस आपके सामने हैं। छोटा सा सेंटेंस है, इसको आपको ब्रेक करना है और एरर्स को निकालना है। चार से पाँच एरर्स कम से कम मिलेंगी। सब लोग कोशिश करेंगे कमेंट सेक्शन में अपनी एरर्स को ज़रूर पोस्ट करना। मैं भी सारी एरर्स को फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूँ, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। डालना ज़रूर कितनी एरर्स आपको मिली, चार पाँच जितनी भी एरर्स आप देख पा रहे हो इसमें सेंटेंस में। चलिए मुलाकात होगी कल किसी खास सेशन के साथ में। ऐप पे कोर्सेज अवेलेबल हैं सारे अफोर्डेबल प्राइसेस में, SSC, banking और writing skills, फ़ायदा ले सकते हो। कोई क्वेरी हो रिलेटेड टू ऐप कोर्सेज, ये नंबर ऐसे व्हाट्सअप करें। Until then signing out.